Hello everyone, welcome to you all. और आज हम करेंगे 9th class Beehive book reach for the top by santosh yadav की क्वेश्चन आंसर। ठीक है, थिंकिंग अबाउट टेक्स्ट देखें। सबसे पहले question number first, answer these questions in one और टू सेंटेंसेस ईच। देखो सेंटेंसेज ये शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है, एक या दो सेंटेंस में आपने आंसर देना है। Paragraph number within brackets provide clue to the answer. और आंसर के लिए क्लू दिया हुआ है कि पैराग्राफ का नंबर दिया हुआ है आपको, ठीक है, कि कौन से पैराग्राफ से ये, अ, क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है, क्लू के रूप में, ठीक है, वो आपको पैराग्राफ ब्रैकेट में दिया मिलेगा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखें, why was the holy man who gave Santosh mother his blessing surprised. कि जो होली मैन था, जो एक साधु आदमी था, पवित्र आदमी था, जब वो, अ, वो सरप्राइज क्यों हो गया? Who gave Santosh mother his blessing, जिसने संतोष की मदर को अपने ब्लेसिंग दिए थे, अपना आशीर्वाद दिया था, वो सरप्राइज क्यों था? ठीक है ना, क्वेश्चन समझ में आ गया सभी को। Why was the holy man, holy man क्यों था? Who gave Santosh mother his blessing, जिसने संतोष की मदर को ब्लेसिंग दिया, आशीर्वाद दिया, सरप्राइज हैरान क्यों था? तो आंसर कैसे करोगे आप? The holy man was surprised, holy man surprise था बिकॉज क्योंकि he had assumed that Santosh mother wanted a son, क्योंकि वो अनुमान लगा रहा था कि संतोष की मदर को बेटा, अ, बेटा चाहिए होगा, मतलब बेटा चाहिए था, ये अनुमान उसने लगाया था। किसने? होली मैन ने। But the grandmother told him that they did not want a son, लेकिन उनकी ग्रैंड मदर ने, यानी उसकी दादी ने, संतोष की दादी ने क्या बताया उसको कि हमें बेटा नहीं चाहिए, तो इस वजह से होली मैन क्या हो गया, सरप्राइज हो गया। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखें, गिव एन एग्जाम्पल, एक उदाहरण देना है, टू शो दैट, ये दिखाने के लिए, even as a young girl, कि यद्यपि एक नौजवान लड़की, Santosh was not ready to accept anything unreasonable, जो तर्कपूर्ण नहीं था उसको एक्सेप्ट करने के लिए वो रेडी नहीं थी, तैयार नहीं थी। वो ये पैराग्राफ सेकंड में से लिया गया है, ठीक है ना। इसके आपने एग्जाम्पल देने हैं कि वो, आ, आ, जो भी अनरीजनेबल थी ना, तर्कहीन बात थी, उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, स्वीकार नहीं कर रही थी। इसके आपने दो एग्जाम्पल देने हैं, ठीक है ना, संतोष के, ठीक है। ये पैराग्राफ सेकंड में से है। और क्वेश्चन नंबर थर्ड है, why was Santosh sent to local school, Santosh को लोकल स्कूल में क्यों भेजा गया, ठीक है ना। क्वेश्चन सेकंड और थर्ड समझ में आ गया। अब हम आंसर करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड और थर्ड की।
क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर कैसे करोगे? Santosh from the very beginning, Santosh शुरुआत से ही लिव्ड लाइफ ऑफ और ओन टर्म, अपने तरीके से ही लाइफ जी रही थी। She was not content with the traditional way of life, वो सहमत नहीं थी, संतुष्ट नहीं थी किससे, जो ट्रेडिशनल लाइफ थी, जो परंपरावादी जो तरीके थे लाइफ के जीने के, उससे वो सहमत नहीं थी। And was not ready to accept anything unreasonable, जो अनरीजनेबल बात थी, जो तर्कहीन बात थी, उनको वो एक्सेप्ट नहीं कर सकती थी, वो तैयार नहीं थी उनको स्वीकार करने के लिए। Where other girls wore traditional dress, और, अ, लड़कियाँ परंपरावादी ड्रेस पहनती थी, जो परंपरागत थी dress, dresses, Santosh prefer shorts. और संतोष कैसे, अ, किसको पर, अ, किसको प्रेफर करती थी? शॉर्ट्स को, यानी छोटे कपड़ों को वो प्रेफर करती थी, निकर वगैरह को प्रेफर करती थी, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल हो गया कि वो ट्रेडिशनल लड़कियों से अलग कपड़े पहनती थी, मतलब तर्कहीन बात को एक्सेप्ट नहीं करती थी, ठीक है। जो थर्ड क्वेश्चन था थर्ड पैराग्राफ से, वो क्या था कि उसको लोकल स्कूल में क्यों भेजा गया संतोष को? तो even though Santosh parents could afford to send their children to the best school, यद्यपि संतोष के जो पेरेंट्स थे, माता पिता थे, वो अफोर्ड कर सकते, सहन कर सकते थे, किस क्या क्या बाहर सहन कर सकते थे कि उसके बच्चे को बेस्ट स्कूल में भेजा जाए, मतलब इत-, वो रिच थे, अम, अच्छे लैंडलॉर्ड थे, तो वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में भेज सकते थे, ठीक है ना। She was sent to the local village school, वो फिर भी लोकल स्कूल में भेजी गई, जो लोकल गांव का स्कूल था उसमें भेजा गया संतोष को। Due to the prevailing custom in the family, prevailing मतलब जो चल रहे थे, कस्टम यानी रिवाज फैमिली के, जो फैमिली के परंपरागत रिवाज चल रहे थे, रीति रिवाजों के मुताबिक उसको भेजा गया कहाँ, लोकल स्कूल में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव फोर देखें, when did she left home for Delhi, उसने दिल्ली के लिए घर कब छोड़ा एंड वाई, और क्यों छोड़ा। ये पैराग्राफ फोर में से बताना आपने कि उसने दिल्ली जाने के लिए घर कब छोड़ा और क्यों छोड़ा। तो आप आंसर कैसे करोगे, व्हेन शी टर्न सिक्सटीन, जब वो सा-, सोलह साल की हो गई, and was under the pressure to get married, और उस पर प्रेशर डाला गया, उस पर दबाव डाला गया शादी के लिए। संतोष थ्रेटन्ड हर पेरेंट्स, संतोष ने अपने पेरेंट्स को धमकी दी दैट कि she would never marry if she did not get a proper education, कि जब तक वो, अ, उचित शिक्षा नहीं प्राप्त कर लेती, ठीक है ना, प्रॉपर Education नहीं ले लेती, तब तक वो शादी नहीं करेगी। देयरफॉर इसलिए शी लेफ्ट होम, इसलिए उसने घर छोड़ दिया, ठीक है ना। And got herself enrolled in a Delhi school.
In a school in Delhi, ठीक है ना। और अपने आप को इनरोल करवा लिया, यानी दाखिला करवा लिया किसमें, दिल्ली के एक स्कूल में दाखिला करवा लिया। ये आपका क्वेश्चन फोर का आंसर था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखें, why did Santosh parents agree to pay for her schooling in Delhi, कि दिल्ली में जो स्कूल में उसने एडमिशन लिया था उसके लिए उसके पेरेंट्स एग्री क्यों हो गए पे करने के लिए, यानी उसकी फ़ीस भरने के लिए एग्री क्यों हो गए। पहले तो वो नाराज़ थे, तो एग्री क्यों हो गए। और इसी के साथ क्वेश्चन ये भी कर लेते हैं हम, what mental quality of Santosh are brought into light by this accident. और जो ये एक्सीडेंट हुआ, यानी वो भागकर स्कूल में इनरोलमेंट करवा लिया और उसके पेरेंट्स भी एग्री हो गए स्कूल पे करने के लिए, स्कूल फीस पे करने के लिए, तो इससे उसकी कौन सी मेंटल क्वालिटी, संतोष की कौन सी मेंटल क्वालिटी आपको पता चलती है in in this incident. Incident यानी घटना से, इस घटना से संतोष की कौन सी मेंटल क्वालिटी का आपको पता चलता है, ठीक है ना। क्वेश्चन ये पैराग्राफ फोर्थ में से आपका क्वेश्चन पूछा गया है, तो आंसर कैसे लिखोगे आप? When Santosh parents refuse to pay for her school education, जब संतोष के पेरेंट्स ने उसको Education के लिए, फीस के लिए मना कर दिया, रिफ्यूज इनकार कर दिया ना, सी पोलाइटली इन्फॉर्म्ड देम, उन्होंने बिल्कुल उसने सी यानी संतोष ने बिल्कुल पोलाइटली विनम्रता से इन्फॉर्म्ड किया अपने पेरेंट्स को, देम किसके लिए, पेरेंट्स को, ऑफ हर प्लान, उसके प्लान के बारे में, उसकी योजना के बारे में, टू अर्न मनी, कि वो पैसा कमाएगी, बाय वर्किंग पार्ट टाइम, कि वो पार्ट टाइम करेगी, to pay her school fees, यानी स्कूल से आने के बाद वो एक्स्ट्रा काम करेगी, पार्ट टाइम जॉब करेगी स्कूल फीस देने के लिए। Then तब her parents agree to pay for her schooling, तब उसके पेरेंट्स एग्री हो गए, सहमत हो गए उसकी स्कूल फीस देने के लिए इन दिल्ली, दिल्ली में। This shows, ये दिखाता है that Santosh was mentally strong girl, कि संतोष एक मानसिक रूप से मजबूत लड़की थी, ठीक है ना, मेंटली स्ट्रॉन्ग लड़की थी वो। And was determined to work very hard to get herself properly educated, और डिटरमाइंड थी वो, दृढ़ निश्चय वाली थी कि वर्क हार्ड करेगी, बहुत परिश्रम करेगी उसकी प्रॉपर Education लेने के लिए। उसने ये भी पोलाइटली बोल दिया कि मतलब देना फीस, मैं पार्ट टाइम जॉब करूँगी, कमाऊँगी और पढ़ूँगी, ठीक है ना। तो ये इससे क्या दिखाते हैं, उसकी स्ट्रॉन्ग मेंटल लेवल और determination to work hard to get her herself properly educated, ठीक है। अब देखें आपका पेज नंबर 103 पे आपके जो answer each of these questions in short paragraph, देखो अबाउट थर्टी वर्ड्स में लिखना है।
तो कैसे लिखोगे आप थर्टी वर्ड्स में? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखें। How did Santosh begin to climb mountain, कि संतोष ने माउंटेन पर चढ़ना कैसे आरंभ किया? ठीक है, तो आंसर कैसे लिखोगे थर्टी वर्ड्स में आप एक पैराग्राफ बना के। From her school in Kasturba hotel, sorry room, from her room in Kasturba hotel, उसने कस्तूरबा होटल में एक रूम लिया। She watched people going up Aravalli hills and vanishing after a while. वो लोगों को देखती थी कि लोग अरावली हिल्स पे जा रहे हैं और थोड़ी देर बाद क्या हो रहे हैं, वैनिश हो रहे हैं, वहाँ से गायब हो रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहे। ऑन इन्वेस्टिगेटिंग, ये इसकी खोज बीन करने के लिए, इसकी जांच पड़ताल करने के लिए, she found nobody except a few mountain. जब वो देखने के लिए वहाँ पे गई माउंटेन्स के पास, तो उसने पाया कि वहाँ पे कोई नहीं है एक्सेप्ट के अलावा, किसके अलावा, अ फ्यू माउंटेन, कुछ पर्वतारोहियों के अलावा वहाँ पे कोई नहीं है। एंड शी आस्क्ड, और उसने पूछा, if she could join them, कि क्या वो उनको ज्वाइन कर सकती है, उन, उनमें शामिल हो सकती है। दे एग्रीड, वो सहमत हो गए। And even motivated her to take to climbing, and so she later accompanied them on their climbing expedition. Expedition होता है अभियान, जो उसका क्लाइंबिंग का अभियान था, चढ़ने का अभियान था, इससे उसका शुरू हो गया। मतलब वो जो क्लाइंबर थे, माउंटेनियर थे, वो सहमत हो गए और उन्होंने उसको मोटिवेट भी किया, उसको प्रोत्साहित भी किया कि वो क्लाइंबिंग करे, चढ़े पर्वत पर। और उन्होंने बाद में उस क्या अकम्पनीड की, मतलब उनकी संगति भी की, उनके साथ शामिल भी हुए किसमें, जो क्लाइंबिंग एक्सपीडिशन थी, यानी जो उसका चढ़ने का अभियान था उसमें वो बाद में शामिल भी हुए। This was how she began climbing mountains, इस तरह उसने क्लाइंबिंग करना शुरू किया, पर्वतों पर चढ़ना शुरू किया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें। What incidents during the Everest expedition shows Santosh concern for her teammates, कि कौन सी इंसिडेंट है, कौन सी घटना ड्यूरिंग एवरेस्ट, एवरेस्ट का जो अभियान था उसके दौरान कौन सी घटना दिखाती है, शो मतलब दिखाती है संतोष की कंसर्न, ठीक है ना, किसके प्रति, अपने टीममेट के प्रति उसकी कंसर्न को कैसे दिखाती है कि वो टीम के प्रति काफ़ी जागरूक थी और उनको फिक्र थी उसको अपनी टीम की। कैसे आंसर देखें। During the Everest mission, Everest, Everest mission के दौरान Santosh showed immense concern for her fellow climber, अपने फेलो क्लाइंबर के प्रति जो साथी थे उसके क्लाइंबर के, उसके प्रति काफ़ी कंसर्न दिखाती है वो।
Though she was unsuccessful in saving the life of one of them, उनमें से एक की लाइफ तो वो बचाने में अनसक्सेसफुल हो जाती है, असफल हो जाती है एक की लाइफ बचाने में तो। She did manage to save another climber through artificially respiration. Respiration होता है सांस देना, तो आर्टिफिशियल सांस देकर उसने दूसरे क्लाइंबर को बचा लिया, ठीक है ना। उसने दूसरे क्लाइंबर को बचाने में मदद की, अपनी ऑक्सीजन भी उसको शेयर की और आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन देकर भी उसको क्लाइंबर को बचाया, ठीक है। तो इससे उसकी कंसर्न का पता चलता है कि वो कितनी कंसर्न थी, जागरूक थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखें, what shows her concern for environment. Environment, अब स्कूलमेट के बाद क्या है, इन्वायरमेंट के प्रति कैसे कंसर्न थी उसकी, कैसे जागरूक थी इन्वायरमेंट के प्रति। तो आंसर देखें, संतोष वाज फ्रिवेंट इन्वायरमेंटलिस्ट, कि वो सच्ची और पक्की इन्वायरमेंटलिस्ट थी, पर्यावरणविद थी। Her concern for the environment is evident from the fact that she collect and brought down 500 kilograms of garbage from Himalayas. ये कंसर्न कैसी दिखती है, ये जागरूकता उसकी कैसे दिखती है कि वो इन्वायरमेंट के प्रति सच्ची और पक्की इन्वायरमेंट थी, ये एविडेंट दिखाती है, वो घटना दिखाती है इस फैक्ट को, तथ्य को। कौन सा तथ्य है कि वो कलेक्ट करती है, इकट्ठा करती है और ब्रोट मतलब लाती है डाउन नीचे, कितना, पाँच सौ किलोग्राम गार्बेज यानी कूड़ा करकट कचरा, कहाँ से, हिमालय से, हिमालय से वो 500 किलोग्राम कचरा कलेक्ट करती है और नीचे लाती है। इससे उसको उसके इन्वायरमेंट के प्रति कंसर्न दिखाई देती है। क्वेश्चन नंबर फोर देखें, how does she describe her feeling at the summit of the Everest. ठीक है ना, अब वो जब एवरेस्ट पे चढ़ गई तो उसकी फीलिंग कैसे दिखाई उसने, कैसे डिस्क्राइब किया अपनी फीलिंग को, तो कैसे लिखोगे आप। Santosh asserted that her feeling at the summit of Everest was indescribable. उसने खुद अपने जोर दे के बात कही कि जो उसकी फीलिंग थी जब एवरेस्ट की पर फतेह हासिल कर ली, एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी कर ली, उसके बाद उसकी फीलिंग अनडिस्क्राइबेबल है, मतलब उसको वर्णन नहीं किया जा सकता। Unfurling the Indian flag on the top of the world was a spiritual moment for her. और झंडा फहराना इंडिया का फ्लैग, यानी दुनिया की सबसे ऊँची चो, चोटी पर इंडिया का झंडा फहराना, तो उसके लिए आध्यात्मिक मोमेंट था एक, ठीक है ना। She felt proud as an Indian, और वो इंडियन होने पर प्राउड फील कर रही थी, ठीक है ना। प्राउड यानी गर्व महसूस कर रही थी अपने आप पर इंडियन होने पर। Last question fifth, Santosh Yadav got into the record books for both times she scaled Mount Everest, ठीक है ना। दोनों टाइम उसने अपना रिकॉर्ड बनाया। सबसे पहले तो सबसे यंग क्लाइंबर थी वो चढ़ने वाली, और दूसरे बार क्या बनाया उसने कि दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला, ठीक है ना। तो दोनों बार उसने रिकॉर्ड टाइम रिकॉर्ड बनाया अपना माउंट एवरेस्ट के लिए। What were reason for this, इसके लिए क्या रीजन था, ठीक है ना, इसके लिए रीजन देने हैं आपने। तो कैसे आंसर लिखोगे आप? When Santosh Yadav first scaled Mount Everest, जब उसने माउंट एवरेस्ट फर्स्ट बार पहली बार चढ़ाई की, she के became the youngest women in the world to achieve the feat. अब ऐसी ऊंचाई पर फतेह हासिल करने वाली यानी पहुँचने वाली वो सबसे यंगेस्ट यानी सबसे कम उम्र की महिला थी, ठीक है। When she scaled the Everest second time, जब उसने सेकंड टाइम पर एवरेस्ट पर चढ़ाई की, she became the only women to have scaled it twice. वो दुनिया की पहली महिला थी, ठीक है ना, जो जिसने दो बार एवरेस्ट की चढ़ाई की, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। ये आपने स्टेटमेंट फिल करनी है। थर्ड में complete the following statement, statement को कंप्लीट करना है। कैसे? फर्स्ट देखो, from her room in Kasturba hotel, Kasturba hotel के अपने रूम से संतोष यूज टू, संतोष क्या करती थी, क्या किया करती थी? वॉच, ठीक है ना, देखा करती थी विलेजर्स, गाँव वालों को, going up to the hill, पहाड़ियों पे जाते हुए, and suddenly vanish after a while, थोड़ी देर के बाद वहाँ से वो गायब हो जाते थे, उनको देखती थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड लाइन देखें, व्हेन शी फिनिश्ड कॉलेज, जब उसने कॉलेज ख़त्म कर दिया यानी कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ली, Santosh had to write a letter of apology to her father, वो अपने क्षमा के लिए यानी माफ़ी मांगने के लिए अपने पेरेंट्स को एक पत्र लिखना पड़ा उसको, संतोष को। Because क्यों, क्यों लिखना पड़ा? क्योंकि उसको एवरेस्ट पे जाने के लिए कोर्स करना था ना, ठीक है। क्यों? Because she had got herself enrolled at Uttarakhand Uttarkashi's Nehru Institute of Mountaineering without his permission, क्योंकि अपने फादर की परमिशन के बिना उसने माउंट एवरेस्ट के जो उत्तराखंड का नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग था उसमें अपना इनरोलमेंट करवा लिया था, यानी अपना दाखिला करवा लिया था। इसलिए अपने फादर को उसने क्षमा याचना के लिए पत्र लिखना पड़ा कि मुझे माफ़ करना, मैंने आपकी परमिशन के बिना वहाँ पे अपना इनरोलमेंट करवा लिया है, ठीक है।
थर्ड लाइन देखिए, ड्यूरिंग एवरेस्ट एक्सपीडिशन, यानी जो एवरेस्ट का अभियान था उसके दौरान, her seniors in the team, उसकी सीनियर, उसकी टीम के सीनियर एडमायर्ड हर, उसकी तारीफ़ कर रहे थे। किसके लिए तारीफ़ कर रहे थे? क्लाइंबिंग स्किल, उसकी चढ़ने की स्किल थी, जो कुशलता थी, फिजिकल फिटनेस की, ठीक है ना, शारीरिक जो फिटनेस थी, एंड मेंटल स्ट्रेंथ, और मेंटल स्ट्रेंथ की, यानी जो मानसिक शक्ति थी उसकी उसकी। While dash endorse her to fellow climber, और फॉलो क्लाइंबर क्या सेंड करते? हर कंसर्न फॉर अदर्स, उसकी कंसर्न दूसरों के प्रति concern, and desire to work together with team, और टीम के साथ इकट्ठा काम करना। इकट्ठा काम कैसे करना? जैसे वो दूसरों की मदद करने से पहले वो वो चाहती तो उसको बीच में ही छोड़ के अपना चढ़ाई करके वापस आ सकती थी, लेकिन उसने क्या किया, अपनी ऑक्सीजन भी शेयर की, रेस्पिरेशन शेयर किया और अपने फेलो बीइंग को एक को बचाने की कोशिश की, लेकिन नहीं बचा, दूसरे को, दूसरों की जान बचाई। तो ठीक है ना, वो क्या दिखा रहा है, उसकी कंसर्न दिखा रहा है कि वो दूसरों के प्रति उसको अपनी, दूसरों के प्रति उसकी कंसर्न थी, ठीक है, और फिक्र थी उसको दूसरों की, and desire to work hard, और साथ मिलके वो काम करने की इच्छा थी उसमें, ठीक है ना, एंडोर हर फ्रेंड क्लाइंबर्स। तो ये आपके क्वेश्चन थे। एक और रह गया, fifth, fourth, pick out words from the text. Text से आपने वर्ड्स उठाने हैं, टेक्स्ट बुक जो आपने लेसन पढ़ा है। That mean the same, जिसका मतलब सेम होना चाहिए, as the following words expresses, जो वर्ड्स है नीचे दिए गए वर्ड्स हैं, और पैराग्राफ आपको इंडिकेट कर दिया गया है। आप पहले वीडियो को पॉज करके ढूंढने की कोशिश करें। पैराग्राफ फर्स्ट, फर्स्ट में, पैराग्राफ फर्स्ट में look to be true without proof, ठीक है ना, बिना प्रूफ के साबित हो जाना, सच बिना प्रूफ के शादी, सच साबित हो जाना क्या होता है, अज्यूम्ड, ठीक है। सेकंड है based on reason, sensible, reasonable, ठीक है, जो रीजन पे आधारित हो, यानी तर्क पे आधारित हो, सेंसिबल, रीजनेबल, वो सेकंड में क्या आएगा, रेशनल, ठीक है ना। सेकंड पैराग्राफ में आपने ढूंढना है वो वर्ड जो सिनोनिम है, ठीक है ना, सिनोनिम वर्ड्स ढूंढने हैं सेम अर्थ वाले, सेम अर्थ वालों को सिनोनिम बोला जाता है, ठीक है, जिसका same usually way of doing things, आमतौर पर चीज़ों को करना क्या होता है, कस्टम, रिवाज, ठीक है ना। और आपका जो फिफ्थ, फिफ्थ पैराग्राफ में a strong desire arising from within, एक गहरी स्ट्रॉन्ग इच्छा जागरूक होना अपने अंदर से, वो क्या होती है? अर्क, ठीक है। और आपका लास्ट लाइन है the power to endure, endure, endure होता है सहन करना, पावर अपनी पावर एंड्योर सहन करने की पावर और विदाउट फॉलिंग इल और बिना बीमार पड़े, ठीक है, वो क्या होता है? रेजिस्टेंस, वो होता है लगातार, ठीक है। ये working about, thinking about the text, इसमें क्या करना है आपको, जो थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट ही है ये पेज नंबर 107 पे। Working in small groups, five, four five students का आपने ग्रुप बनाने हैं, काम करना है। Go back over the two passage of santosh yadav, santosh yadav और मारिया शारापोवा के दो पैसेज में से आपने जाना है। And complete the table given without relevant phrases sentences, और उसके जो मारिया शारापोवा है और उसके आपने ये आपको सेकंड जब लेसन कंप्लीट करवा देंगे उसके बाद ही करेंगे इसको, ठीक है। फ़िलहाल के लिए इतना ही करें आप, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे बेटा अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें ताकि और बच्चे भी इसका लाभ उठा सकें, ठीक है। क्वेश्चन आंसर में उनको प्रॉब्लम ना हो, सभी बच्चे अच्छे से लर्न करें, अपने एग्जाम की तैयारी करें बेटा। All the best, thank you. Video को लाइक शेयर करें बेटा, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.